कई सारे लोगों से जब बातचीत होती है तो बातचीत के दौरान वो ये चीज़ कहते हैं कि भाई आजकल ये जो देशभक्ति वाली मूवीज़ होती हैं या इस तरह की जो मूवीज़ होती हैं जिसमें देश प्रेम दिखाया जाता है, ये वाली मूवीज़ इतना काम नहीं करती। और फिर उसके बाद में इस जनरेशन की शायद कुछ बेहतरीन अदाकाराओं में से एक Sara ali khan एक सिर्फ टोटल ओटीटी वाली मूवी में काम करती हैं, जो कि इसी देशभक्ति के एक छोटे से एपिसोड के ऊपर बनी हुई मूवी है। एक ऐसा छोटा सा एपिसोड जिसने कि हमारे देश को एक ऐसा बड़ा हथियार दिया, जिसने देश की आजादी में इतना बड़ा कारनामा किया कि बस क्या बोले। Ae Watan Mere Watan ये आने वाली मूवी है अमेजन प्राइम के ऊपर। इस मूवी का ट्रेलर रिलीज हुआ एंड सबसे सरप्राइजिंग चीज इस ट्रेलर में रही मेरे लिए EmranHashmi। अगर आप सरसरी निगाह से इस ट्रेलर को देखेंगे तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि आप EmranHashmi को स्पॉट भी नहीं कर पाएंगे। इतने बढ़िया तरीके से उनके कैरेक्टर को मोल्ड किया गया है या यूं कहें मेकअप किया गया है। लेकिन इन सब के बावजूद ट्रेलर देखकर एक बात तय है कि शायद हमको राजी जैसी एक और मूवी देखने के लिए मिलने वाली है। अब इसके बाद जो भी तारीफें होंगी वो तो मूवी देखने के बाद ही कर पाएंगे। फिलहाल बात कर लेते हैं ट्रेलर के बारे में कि ट्रेलर में आखिर क्या कुछ है। तो करण जौहर के बैनर तले बनने वाली फिल्म Ae Watan Mere Watan का ट्रेलर रिलीज किया गया। इस फिल्म में Sara ali khan और EmranHashmi पहली बार साथ काम करते हुए नजर आएंगे। रियल लाइफ इंसिडेंट पर बेस्ड ये फिल्म फ्रीडम फाइटर उषा मेहता की बायोपिक है। करण अय्यर द्वारा डायरेक्टेड ये फिल्म 21 मार्च को प्राइम वीडियो पर प्रीमियर की जाएगी। फिल्म के ट्रेलर में शुरू से लेकर आखिर तक पूरी तरह से सारा ही सारा सारा ही सारा छाई हुई है। सच्ची घटनाओं से प्रेरित इस फिल्म की कहानी 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के इर्द गिर्द बुनी गई है। ट्रेलर में दर्शकों को आजादी से पहले के दौर की झलक भी देखने के लिए मिलती है। मुंबई की 22 साल की कॉलेज गर्ल उषा मेहता गांधीवादी विचारों से प्रेरित होकर देश की आजादी की लड़ाई में हिस्सा ले लेती है। गुपचुप सीक्रेट तरीके से एक रेडियो स्टेशन भी चलाती है और इस लड़ाई में अपनी तरफ से यहां से योगदान देती है। धीरे धीरे यही रेडियो स्टेशन भारत छोड़ो आंदोलन की आग को हवा देने वाला सबसे बड़ा जरिया, सबसे बड़ा हथियार, सबसे बड़ी ताकत बन जाता है। फिल्म की बात करें तो सीधा सीधा पूरा पूरा दारोमदार सारा के कंधों पर दिखाई देता है। उनके अलावा इसमें लापता लेडीज फेम स्पर्श श्रीवास्तव, सचिन खेड़ेकर और एलेक्स ओ नील जैसे एक्टर्स भी नजर आएंगे। वहीं EmranHashmi इसमें गेस्ट अपीयरेंस में होंगे और ट्रेलर में उनके किरदार की भी झलक देखने के लिए मिली। हालांकि उन्हें पहचान पाना, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही कहा, काफी कठिन है। एक चीज देखना काफी अच्छा है, चाहे आप आर्टिकल 370 की बात कर लें या फिर आप Ae Watan Mere Watan की बात कर लें, वुमेन सेंट्रिक इन मूवीज में ऐसी अदाकाराएं हैं जिनको कि आप देखकर कह सकते हैं कि नहीं, ये वाकई में इतनी बड़े प्रोजेक्ट को डिजर्व करती थी अपने कंधों पर लेकर चलना। आर्टिकल 370 में भी हमने देखा यामी गौतम ने किस तरीके से पूरी मूवी का भार उठाया एंड इस मूवी में भी EmranHashmi है जरूर, लेकिन गेस्ट अपीयरेंस है। अब बात करते हैं उषा मेहता जी के बारे में, जिनके के ऊपर ये मूवी बेस्ड है। तो उषा मेहता जी भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता और स्वतंत्रता सेनानी थी।
बात करें उनके जन्म की तो 25 मार्च 1920 को गुजरात के सूरत में उनका जन्म हुआ था और उषा ने मात्र आठ साल की उम्र में ही पहली बार साइमन कमीशन प्रोटेस्ट मार्च में हिस्सा लिया था। इसके बाद उन्होंने देश के स्वतंत्रता संग्राम में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। वे महात्मा गांधी के नेतृत्व में रेडियो प्रसारण और संदेश प्रसार का काम करती थी। उनका प्रमुख कार्यक्षेत्र आजाद रेडियो था, जो कि 1942 से उन्नीस तक चला। वो british सरकार के विरुद्ध समाचार और प्रसारण को ऑर्गेनाइज करने में बहुत अहम भूमिका निभाती थी और लोगों को आजादी के संदेश सुनाकर आजादी की लड़ाई का हिस्सा बनने के लिए प्रेरित भी करती थी। 98 में भारत सरकार ने उषा को पद्म विभूषण से सम्मानित भी किया था। ये मूवी कुछ उन चुनिंदा मूवीज में से है जिनको कि शायद हमको जरूर देखना चाहिए। बाकी मूवी रिलीज होने के बाद जरूर बात करेंगे इसके बारे में कि ये मूवी वाकई में क्या हमारी अपेक्षाओं के ऊपर खरी भी उतर रही है। मेरे स्टूडियो फिलहाल उतना ही। जय हिंद, जय भारत।